नमस्कार, मैं Jitendra Gupta Star City News की तरफ से मैं आज इस वक्त मौजूद हूँ नांगलोई विधानसभा क्षेत्र में। हमारे बीच भाजपा के जिनेंद्र जैन जी से हम सीधी बात करेंगे। सर, आपका स्वागत है StarCity News में। सर, मेरा आपसे पहला सवाल है कि आपका जो राजनीतिक जीवन है भाजपा से, या आप जो भी आप अपनी एनजीओ चला रहे हैं, कब से शुरुआत हुई सर आपकी?
भाजपा के साथ तो मैं बहुत ही बचपन से जुड़ा हुआ हूँ। मैं आरएसएस में भी जुड़ा रहा। उसके बाद मेरे पास ज़िले में युवा मोर्चा में मंत्री का पद था। पिछले तीन साल से मैं सांस्कृतिक प्रकोष्ठ का जिला बाहर दिल्ली में जिला अध्यक्ष हूँ।
जी। जी सर।
और बीजेपी जैसी पार्टी के साथ रहने का, आरएसएस के साथ जुड़ने का सबसे बड़ा मकसद ये है कि ये सबको साथ लेके चलने वाली पार्टी है, सबके विकास के बारे में सोचने वाली पार्टी है, देश के बारे में, देश हित में सोचने वाली पार्टी है।
ओके।
इसी वजह से इस पार्टी के साथ मैं शुरू से रहा हूँ, मैं बहुत खुश हूँ।
तो सर, आपकी हेल्थ चैरिटेबल ट्रस्ट भी है, इसको लेके हम थोड़ा जानना चाहेंगे कब से चल रही है और इसके माध्यम से आपने अब तक क्या-क्या कार्य किए हैं छः साल में?
जी। जी, दी हेल्प चैरिटेबल ट्रस्ट का जो गठन था वो 2014 में हुआ था और इसको करने के पीछे सब सबसे बड़ा मकसद ये था कि जो एन जी ओज़ हैं उनका जो मेन मकसद है सामाजिक, मैं ये चाह रहा था कि हम समाज के हित में वाकई में काम करें।
जी। बिल्कुल सर।
समाज को अगर किसी प्रकार की, किसी भी प्रकार की हमारे से मदद चाहिए, एक गरीब तबके को हो चाहे किसी ज़रूरतमंद को हो, अगर उसकी परेशानी को हम किसी तरीके से भी सॉल्व कर सकते हैं तो उसको खोलने के पीछे सिर्फ मकसद हमारा यही था।
जी। इस एनजीओ को लेके क्या मतलब क्या एजेंडे हैं, क्या काम कर रही है?
ये दिल से कहीं ना कहीं बड़ी खुशी होती है जितेंद्र जी कि मेरी एनजीओ को जो हम लोगों ने शुरू किया था उसके पीछे मकसद यही था कि हमें ऐसी किसी चीज़ों में इन्वॉल्व नहीं होना।
जी सर। जी।
हम चाहते हैं वाकई में देश के हित में जो भी हम काम कर सकें, समाज के हित में जो भी काम कर सकें वो करें। हमने सर्वप्रथम जो काम किया था इस एनजीओ खोलने के बाद वो किया था डेंगू मलेरिया का। हमने कैंपेन शुरू किया, अभियान शुरू किया।
ओके सर।
लोगों को हम अवेयरनेस करना चाहते थे। हम ये चाहते थे कि जब डेंगू मलेरिया शुरू हो चुका होता है, जब पीक पे होता है, लोग उस टाइम जागते हैं, उस टाइम तक हालत बहुत ज़्यादा नाजुक हो चुके होते हैं।
जी सर। हम्म।
हम हर साल क्या करते हैं कि जब ये डेंगू मलेरिया शुरू होता है उससे पहले ही लोगों को जागरूक करना, उनको घरों में जाके कूलरों की दवाई देना, जो भी चीज़ें होती हैं हम वो सारी उनको पहले से मुहैया कराते हैं।
जी सर।
उसके अलावा हम एक हमारी पाठशाला नाम की एक पाठशाला चलाते हैं झुग्गियों में, रेलवे लाइन्स पे नांगलोई के।
ओके। जी।
उसके पीछे मकसद ये था कि हर कोई आदमी कह तो देता है कि झुग्गियों में जुर्म पनपता है, लेकिन उस जुर्म को रोकने के लिए, उस क्राइम को रोकने के लिए हम लोग करते क्या हैं, हमारा अपना दायित्व क्या है, हमारी अपनी ड्यूटीज़ क्या हैं, वो हम नहीं समझते।
हम्म। बिल्कुल।
पिछले पाँच सालों से हम हमारी पाठशाला चला रहे हैं, जहाँ पे कि सत्तर से ज़्यादा बच्चे वहाँ पढ़ते हैं।
ओके ओके
इस बात से हमें कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि वो किस धर्म से है, वो किस चीज़ से है।
बिल्कुल बिल्कुल।
मकसद सिर्फ एक कि वो बच्चा पढ़े लिखे और कामयाब बने।
बिल्कुल सर।
अगर हर व्यक्ति एक ही बच्चे का भी हाथ पकड़ ले और उसको इतना सक्षम बना दे, तो आने वाले भविष्य में मैं ये मानता हूँ कि कभी भी कोई भी बच्चा किसी भी तरीके से क्राइम की तरफ नहीं बढ़ेगा और अपने भविष्य को उज्जवल करके वो भी झुग्गियों से उठ के वो भी एक अच्छे समाज के साथ जीने की तरीके को अपना सकेगा।
बिल्कुल सर। बिल्कुल सर। सर कोरोना काल को लेकर हम बात करेंगे, जब तेईस मार्च को लॉकडाउन लगा, काफ़ी प्रवासी मजदूर या मजदूर या गरीब वर्ग के जो लोग काफ़ी मतलब बुरी भयानक स्थिति में थे सर, तो उसको लेके आपकी क्या मदद रही?
जी। जी। बिल्कुल। 22 तारीख को जब हमारे सम्माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने पहले दिन जब ये एक कर्फ्यू का जो ऐलान किया था, उसके बाद जब ये प्रॉपर लॉकडाउन हुआ, सबसे पहले तो मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि ये बहुत ही एक दृढ़ संकल्प के साथ एक ये जो उन्होंने फैसला लिया, ये हर किसी प्रधानमंत्री राष्ट्रपति के बस की बात नहीं थी।
हम्म। जी। बिल्कुल। बस कर
इसका सम्मान करते हुए जब ये कर्फ्यू लगा तो उसका फ़ायदा ये हुआ कि कोरोना के जितने ज़्यादा केसेस आपको पूरे विश्व भर में देखने को मिले, उसके मुकाबले में इंडिया बहुत पीछे है।
बिल्कुल सर। बहुत अच्छी बिल्कुल।
हम लोगों ने क्या किया, 27 तारीख को, 27 मार्च से हमने अपनी एनजीओ की तरफ से पूरे बावन दिन तक लगातार सुबह शाम की रसोई चलाई, जहाँ पे सुबह और शाम का खाना प्रॉपर तरीके से लोगों को मिलता था।
Yes sir. Yes sir.
हमने इस बात का विशेष तौर पे ध्यान दिया कि खाना वही उनको दिया जाए जो कि हम खुद खा सकते हैं।
जी।
खाना पौष्टिक होना चाहिए। खाना को हमने डेली बदल के दिया, क्योंकि अगर हम लोग रोज़ उनको एक ही तरह का खाना देंगे तो वो पॉसिबल नहीं है।
पॉसिबल नहीं।
और ये समझना बहुत ज़रूरी है मेरे मित्र के वो जो सामने है वो मजबूर है, इस टाइम बेरोजगार है, उसके छोटे छोटे बच्चे हैं उन लोगों के, उनको खाना चाहिए तो इस तरीके से हो कि एक रोज़ एक ही चीज़ ना दी जाए उनको।
मजबूर।
हमने खाना बदल बदल के दिया।
बिल्कुल बिल्कुल।
हमने बहुत गंदे और बहुत बुरे बुरे एक्सपीरियंस भी हम लोगों ने इस कोरोना काल में किए। हमारे पास ऐसी ऐसी माताएं आई जिनके छः छः महीने के बच्चे को वो पूरे दिन पीट पीट के सुलाती थी और ये कहती थी कि आज इस बच्चे को मैंने सुबह पानी में चीनी मिला के पिलाई है और उसको पीट पीट के सुला रही हूँ। उन बच्चों के लिए हम लोगों ने दूध की सेवा को रोज़ शुरू किया। पहले दिन हमने चार किलो दूध से शुरू किया और करते करते हम उसको सौ किलो तक चले गए। उसके अलावा जो भी उनकी ज़रूरतें थी वो हमने उनको मुहैया कराई।
हम्म।
जो प्रवासी मजदूर थे, प्रवासी मजदूरों को हम लोगों ने दिल्ली पुलिस के सहयोग से हम लोगों ने बाहर रोड पे रुक कर उनको समझाया कि आप जहाँ बॉर्डर्स पे जा रहे हैं वहाँ पे आपके परिवार के लिए, आपके लिए खतरा सामने मुंह खोले खड़ा है, आपको इस बात को समझना पड़ेगा।
Yes sir. हम्म।
काफ़ी लोगों ने हमारी इस बात को समझा, काफ़ी लोगों का दर्द हम लोगों ने समझा। उनका दर्द ये था कि अगर हमें सर यहीं पे खाना, हमारे को हमारी सुख सुविधाएं हमको यहाँ पे मुहैया हो जाएंगी तो हम यहाँ से नहीं जाएंगे।
जी। हम्म। नहीं
उन लोगों के लिए डेली का सुबह शाम का खाना भी हम लोगों ने मुहैया कराया। उनको खुद हम लोगों ने दिल्ली पुलिस के सहयोग से घर तक छोड़ा। कई लोगों की दिक्कत ये थी कि जी हमें मकान मालिक ने निकाल दिया, उस मामले में मैं नांगलोई थाने का बहुत शुक्रगुजार हूँ कि वहाँ पे हमारे सम्माननीय एसएचओ साहब ने, हमारे वहाँ के हमारे बीट के लोगों ने, Yadram जी, महेंद्र जी, कई ऐसे लोग थे जिन्होंने खुद जा जाकर वहाँ के मकान मालिकों को समझाया, बताया और कन्विंस किया कि आप इनको रहने दें, जब भी दोबारा से लॉकडाउन ख़त्म होगा, सब कुछ ठीक होगा, तो ये आपको दोबारा से अपना किराया देना शुरू करेंगे।
मकान हाँ Yes sir. Okay ठीक। तो सर आपका जो नांगलोई वार्ड है, जिस जिस क्षेत्र से आप कर रहे हैं राजनीति, आपका वार्ड नंबर प्रॉपर कौन सा है?
जी, 49 पड़ता है जी।
फोर्टी नाइन। तो आपकी काफ़ी अच्छी है समाज में एक छवि है सर।
जी।
तो अगर भविष्य में पार्टी टिकट दे दो हज़ार बाईस में नगर निगम की, तो आप इच्छुक है चुनाव लड़ने के लिए?
जी। देखिए, राजनीति बहुत अच्छी चीज़ है, राजनीति करनी चाहिए, लेकिन कुछ राजनीतिक लोग जो उन लोगों ने इस राजनीति को बहुत गंदा बना दिया है।
बिल्कुल सर,
इसके लिए आज के युवा को आगे आना, आगे आना बहुत ज़रूरी है।
बहुत ज़रूरी है।
हर युवा, हर आदमी दूसरे को ब्लेम तो करना चाहता है, लेकिन खुद उस कीचड़ में घुस के या खुद आगे बढ़कर उसको ठीक करना नहीं चाहता।
बिल्कुल
अगर भविष्य में मुझे मौका मिला और बड़ों का आशीर्वाद रहा तो ज़रूर मैं राजनीति में आगे टिकट लेना चाहूँगा और अपने समाज के लिए, अपने वार्ड के लिए जो अच्छे से अच्छा हो सकेगा मैं लोग, लोगों के लिए करना चाहूँगा।
जी सर। सर कृषि बिल का आप स्वागत करते हैं?
बिल्कुल, मैं कृषि बिल का स्वागत करता हूँ। कृषि बिल जो हमारी अपोजिशन पार्टी बोलती है कि कृषि बिल उनके लिए एक शराब की तरह आया है, क्या उन्हें वाकई में पता है कृषि बिल है क्या?
तो क्या बेनिफिट्स हैं सर किसानों के लिए?
किसानों को लेके सबसे पहले जो आपके मिडल जो लोग होते थे, मीडिएटर्स जो होते थे, जो एजेंट्स होते थे, वो हमेशा जो एक सही पैसा एक किसान को उसकी अपनी फसल के लिए मिलना चाहिए, क्या वो उसको देते थे?
फसल के, हाँ जी,
उसको एक श्रमिक की तरह, उसको सिर्फ एक लेबर क्लास समझा जाता था। वो सारा का सारा पैसे का जो मेन प्रॉफिट होता था वो मिडल लोग खा जाते थे।
बिल्कुल।
उसको हमारे सम्माननीय प्रधानमंत्री जी ने जो ख़त्म किया है वो एक बहुत अच्छा फैसला है। इससे किसान अपने ही फसल को अपने दामों पे जैसे चाहे जहाँ चाहे उसको वो बेच सकता है।
जिनेंद्र जी आपसे एक सवाल और कर लेते हैं। जैसे आप भारतीय जनता पार्टी में जिला अध्यक्ष हैं सांस्कृतिक प्रकोष्ठ में, कुछ इसके बारे में आप कुछ कहना चाहेंगे या हम इसके बारे में हम जानना चाहते हैं आप?
जी। जी। बिल्कुल, सांस्कृतिक प्रकोष्ठ जो है आपका, ये बीजेपी का बहुत ही एक अहम प्रकोष्ठ है, जो कि हमारी संस्कृति को ज़िंदा रखने के लिए, उसको आगे लोगों तक पहुंचाने के लिए, बच्चों को बताने के लिए ये रखा गया।
जी
हमारी सांस्कृतिक प्रकोष्ठ की जो प्रदेश अध्यक्षा हैं श्रीमती रूबी यादव जी, मैं उनके बारे में भी आपके चैनल के माध्यम से दो शब्द कहना चाहूँगा कि श्रीमती रूबी यादव जी बहुत ही कर्मठ, बहुत ही मेहनती, बहुत ही ईमानदार नेता हैं और पूरा सांस्कृतिक प्रकोष्ठ को एक परिवार की तरह रख के चलती हैं, बहुत ही अच्छी नेता हैं।
जी।
पूरा एक परिवार उनका सांस्कृतिक प्रकोष्ठ का, वो जो चाहती है वो सब इतना है कि हमारा पूरा सांस्कृतिक प्रकोष्ठ, जैसे मैं अपने जिला बाहरी दिल्ली सांस्कृतिक प्रकोष्ठ का जिलाध्यक्ष हूँ, यहाँ पे जितने भी संस्कृति से लेके कार्यक्रम हैं हम उन लोगों को समय समय पर कराते हैं। हम इस बात का ध्यान रखते हैं कि किसी के घर पे अगर कोई खुशी है, कोई दुख है, उसके घर में जाके हम सम्मिलित हों, उसके दुख को बांटें, उसकी खुशी को में जाके उसकी खुशी को बढ़ाएं। इस प्रकार के कार्यक्रम हमारा सांस्कृतिक प्रकोष्ठ करता है।
धन्यवाद सर आपका। तो ये हमारी सीधी बात जिनेंद्र जैन जी से स्टार सिटी के साथ मैं जितेंद्र गुप्ता।